हलो एवरिवान मैं परम स्वागत करता हूँ आप सब का अपने प्लैटफर्म ब्राइट होरिजोंस पर तो कैसे हैं आप सब आशा करता हूँ कि बढ़िया होंगे जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है एससी ने ऑफिशल अपडेट दिया था जिसमें उन्होंने एक नोटिस में जारे किया था कि आपके एससी जिडी के जो मार्क्स हैं वो 27 मई से 27 अपरल से आपको दिखाए जाएंगे 27 अपरल से आप अपने रिजल्ट नॉर्मलेशन स् है मैं SSA की ऑफिशल साइट पे अपलोड हो चुका है आए देखते हैं कि क्या ऑफिशल नोटिस है जहां से मैंने SSA की ऑफिशल साइट खोली हुए है यहां पर मैं नीचे जाके देखता हूं लेटस नोटिस पे एक मही का नोटिस आया हुए अपलोडिंग आफ मार्क्स नोट हो जाएगा यह दोनलोड हो चुका है इसको ओपन करते हैं हम जहां से इसको ओपन कर लिया हमने स्टाफ सेलेक्शन कमिशन टेक्लेर दा रिजल्ट साफ कंप्यूटर बेस्ट इग्जैमिनेशन इन रिस्पेक्ट ऑफ कॉंस्टेवल जीडी सी एप एफ एग्जैमिने और इन्होंने बोला हुआ था कि Candidates were available to website commission 27 April से 12 मई तक वो अपने marks देख सकते हैं कि आपके कितने marks बने हुए है ठीक है उसके साथ ही Candidates are here were informed इन्होंने कहा कि Candidates को inform किया जाता है कि due to other ongoing examination जो ongoing examination चल रहे हैं जैसे अभी MTS का exam आने वाला है MTS का admin card आ चुका चल रहा है ठ ठीक है तो उन्होंने कहा कि उसकी वज़ा से हम क्या करते हैं कि अपनी जो फैसलिटी है now be available on the website of the commission 8 मई 2023 ठीक है 8 मई 2023 से onward आपको दिखाए जाएंगे आपके marks 8 मई के बाद आप साइट पे देख सकते हो कि आप बच्चों के कितने marks बन रहे हैं कितने normalization marks बन रहे हैं ठीक झाल के तो उसी पता है यहें अ कितने आप सेछाए ज्या हुआद है उजए बचल हुआवच मे, झापक हा बन रहे हैं घपका हुआ मेंद़ हैं तो यहें